बॉर्निंग नमस्ते फ्रेंट्स आज मैं आपको कैक्टस की नहीं नहीं विराइटियां दिखाऊंगा उस रेर कलेक्शन दिखाऊंगा आपको देखके बहुत-बहुत मदा आ जाएगा दोस्तों हमेशा की तरह इससे पहले मैं आपको अपना इंट्रोडक्शन देना चाहू आप ठीक हमाई नर्सरी के सामने आ जाएंगे तो दोस्तों आएए बात करते हैं कैक्टस की तमाम वराइटियों के बारे में उसके रखरखाव के बारे में उसको कैसे केर करना चाहिए कहां इंडोर आउट्डोर कहां रखना चाहिए ऐसी तमाम बाते जो हमें कन्फ्यूज करती है आज मैं उस कंफ्यूजन को दूर करने के लिए आपके लिए वीडियो लेके आएंगे बात करते हैं स्टार्ट करते हैं रैबिट कैक्टस से यह देखिए रैबिट की शेप में ग्रो करते हैं दोस्तों देखिए बहुत ही सुन्दर प्लांट हो ऐसे तमाम वराइट कैक्टस होते हैं इसमें जैसे देखिए मैं हाथ लगाऊंगा तो मेरे हाथ में कई सारे काटे आ जाते हैं बट इन आप इस तरह से कर देंगे तो सारे इसके जो हैं वो जड़ जाते हैं हाथ से तो कैक्टस के चाने वालों को मैं बताना चाहूँगा आज जो मैं आपको एक तेबल टॉप पे रख सकते हैं दोस्तों बहुत सुंदर प्लांट होते हैं और ऐसक आपया जाता है कई लोग जो आते हैं हमने बोलते हैं कैक्टस लेने के-लिए तो डर जाते हैं जोस्तों हम उन्हें बताना जाहूंगा इनसे डर्ने की जरूत नहीं है यह बहुत ही लीस्ट maintenance होते हैं कम पानी की जरूद होती है rough and tough condition में चल जाते हैं आप देखिए यह rabbit cactus थे और यह सबसे अच्छी बात दोस्तों यह negativity एब्जॉब करते हैं घर के भार इसे रखना तो बहुत अच्छा मानते हैं लोग इन्हें ऑफिस टेबल पर वाक स्टेशन पर रखना बहुत अच है कितना सुन्दर प्लांट है चार साड़े-चार फिट का है दोस्तों यह देखिए बहुत ही यूनिक वराइटी है यह और बहुत कम मिल पाते हैं इस तरह के प्लांट यह देखिए जो हमारी collection में हैं इनको कम पानी की जरूद होती है ज्यादा पानी पानी डालेंगे तो इसको यह विल्ट होने लगेंगे गलने लगेंगे और इसका special media होता है मीडिया से हम बात करें इसकी soil बिल्कुल अलग होती है दोस्तों कभी भी आप हमारी nursery पाएंगे दुर्गा नर्सरी प्लांटेशन आप आएंगे यहां पर तो आपको इसकी soil वगेरा सब चीजे अवेलबल है हमारे पास में मैं आपको दिखाँ जाओंगो यह देखिए हवर्थिया है हवर्थिया इन्हे सब्सक्राइब कर सकते हैं एक से दो बना सकते हो आईए और प्लांट दिखाता हूं मैं आपको यह रहे दोस्तों देखिए हमारी कलेक्शन के प्लांट आपने आप देख रहे होंगे हमने लिखा है कैक्टस एब्सॉर्ब नेगिटिविटी हां दोस्तों अपने टेबल पर अगर आप रख सकते हैं वर्क स्टेशन पर रखते हैं जहां आप थे कम्पिटर टेबल आप अपने अश्ट्पकरते हों महां यह रीडियेशन एब्सॉर्ब करने का काम करता है क्या आप ने सुना यह बात देखिए मैं आपको यह बता रहा हूँ रेडियेशं तो ऐसी कुदरत की तमाम चीज हैं जो हम सब्जिया खाते हैं चाहे वह पाला को अब तक हमें जब नहीं पता था तो यह जंगल में वाइल्ड उग रही थी जब हमें पता लग गया कि हमारे लिए प्रोटीन की चीज हैं इसके कैल्सियम मिलता है किसे प्रोटीन मिलता है जैसे लोग को इसके बारे में इसके खूबियर के बारे में पता लगता है तो यह चीजे उन्हीं सब्जियों की तरह उनके पास आ जाती है और वो इन्हें संजो के रखते हैं दोस्तों तो यही सब वेराइटी हैं हमारे पास दूर्गा नर्थ्रीन प्लांटेशन में आप अधना से एक अलग क्लास है जो आज कल लोग हमके मांगते हैं यह दैकिये त्य में दिखाने वाल हमें अपको मदा आजा गागा दोस्तों यह देकिया ध कलेक्शन होती है यह देखिए उसी का ही थेक छोटा प्लांट जो हमें आपको डेड़ फिट कर दिखाए ऐसी देखिए तमाम चीज़ें हैं यह देखिए कि दियान से देखिए दोस्तों अजया आज आपको वीडियो में ऐसा एसे है आपको दिखाने वाला हूं एझिए कि यह यह पाँ की देखिए एक व्रैटी है कि अध्र सुन्दल प्लांट है जैसे दोस्तो हमारे कि हमारी स्कीन पे बाल गुँआ आएगा यह देखिए कि हिए किटना आच्छा र vermay यह इसकेién सुंदर6 अहल लग रहे हैं यह देखिए हमारा कैक्ट युर्टक कलेक्शन पॉजिटीव एणरजी के लिए हाँ दोस्तों यह positive energy के लिए होते हैं देखिए जब तक आपके मन में अगर कोई चीज ख्याल आ जाए कि यह negative होता है अच्छे नहीं माने जाते तो मैं उन लोगों को specially बोलना चाहूंगा वो बिल्कुल ना रखें अगर मन में आ गया कि यह बेकार होते हैं तो तो दोस्तों पर यह बेकारी हुए और एक दम शांत भाव से इन्हें लो enjoy करो इनको तो कोई चीज कुद्रत की कोई बनाई हुई चीज हमारे लिए नुकसान नहीं कर सकती बिल्कुल विद्वा दोस्तों बिल्कुल ठीक बोल रहा हूं मैं इसको देखिए रैबिट कैक्टस में मैं बिल बताया यह रेडियेशन को अब्सॉब करते हैं तो तो चीज रेडियेशन को अब्सॉब करने वाले भी प्लांट ने हमें दे दिया हुए उन्हें पता था कि हम इंसानी लोग कंप्यूटर लेके आजाएंगे मशीनरी लेके आजाएंगे तो इनके लिए पहले ही रेडिये रेडियेशन अब्सॉब करने वाले प्लांट बना दो जो हमारे कई बुद्धी जीवी लोग ने इस चीज को ढूंड निकाला और इन्हें हमारे लिए हमारे लिए बताया गया कि रेडियेशन अब्सॉब करते हैं दोस्तो एक यह वराइटी देखे दोस्तों कितनी कितनी उन्ग बना गया राएटी हैं का कम से कम नी तो इस पांच पांच स lies इव fruition धिंग AI कितना सुन लख है एक बार और मैं यह अगल की यह कुद्धक ने में दुमाने बैक है कि उप्लांट सर एक साथ लखे हो rozp वूप के किसी भी प्लाट के अंदर और आप जब देखिंगे और यह सभी तरह के टॉइज आपको दुर्गा नर्स्री इंड प्लांटेशन में मिल जाएंगे जब भी आप आएंगे आपको हमार पाई इस तरह के सभी छोटी छोटी देखें फ्लैमिंग को हमने लगाए हुए इसे लगाने मात्र से ही प्लांट आपका सुंदर हो जाता है सबस्क्राइब भी देखी और अब मैं बहुत इघ्हान को दिखें और इस तरमन के नाम से ही बोलतएं जिम्नोकैलिस्यीयम नाम भी सब्सक्राइब में आपको छून तो यह थी दोस्तों तमाम जानकारी तमाम प्लांट जो मैंने आपको दिखाए कैसे आपको यह लगे हमारे प्लांट आपको जरूर टेक्स करके बताईएगा और देखिए इसके रख रख आपकी बात करें इसको कम पानी देना होता है इसको इंडोर में टेबल टॉप में भी अच्छे प्लांट है पानी इसको ट्वाइज अवीक कर सकते हैं विंटर में कम हो जाता है विक्टाइज में भी एक बाद दे सकते हैं और संलाइट इन्हें जरूर दिखाए संलाइट दिखाने से इसका इसकी जो ब्यूटी है वह बनी रहती है वाइल्ड ग्रो नहीं करती हैं सेंड और लीका बॉल्स होती है इसमें ऐसी कई सारी चीज़े होती हैं जिसे हम कैक्टस को लगा कर उसकी लाइफ बढ़ा सकते हैं और वह सभी सारी चीज़े आपको हमारे दूर्गा नर्श्री में मिल जाएगी दोसको तो यह थे प्लांट की सभी सारी बाते जो हमने आपको बताईặt लगे आपको हमारे कैक्टस प्लांस prise मैं आपको सभी तमाम वराइटियां दिखाई रेर कलेक्शन दिखाई जिनने आप रख नहीं दूर्गा नट्र्ष सकते शेख आप के वीडिओ करवा सकें दोस्तो तो ऐसी तमाम वीडियो आपके सामने लाते रहेंगे दिखाते रहेंगे तो हपस् dessaid